तो अभी तक हमने क्या देखा, पीवीआर का। पीवीआर के कितने सारे फॉर्मूले बन गए, डिपेंड करता है क्वेश्चन का कौन सा सिचुएशन है, उस सिचुएशन के हिसाब से हम फॉर्मूले लगा के निकाल सकते हैं। सारे फॉर्मूले एक ही हैं, एग्जामिनर डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूला लगा के हमें कंफ्यूज करना चाहेगा। चलिए एक सवाल देख लेते हैं, कुछ सवाल देख लेते हैं कि क्या कहना चाहता है एग्जामिनर। चलिए कहता है भैया पीवी रेशियो निकालो। मैं पीवीआर बोल देता हूँ, पीवी रेशियो बोल रहे हैं, आर को पूरा लिख रहे हैं। फॉलोइंग इंडे कहता है वेरिएबल कॉस्ट दे दिया और कंट्रीब्यूशन दे दिया, तो case number one sir PVR, PVR is equal to contribution divide किससे कर दें सर, डिवाइड कर दें सर सेल्स से, और इनटू में क्या कर दें, हंड्रेड कर दें। तो हमारे पास सवाल में सेल्स है क्या, हमें वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है और क्या दे रखा है, contribution. Oh my god, variable cost दे दिया और कंट्रीब्यूशन दे दिया, यानी पहले तो हमें कंट्रीब्यूशन पता है, कंट्रीब्यूशन कितना है चालीस, और सर वेरिएबल कॉस्ट है, अब सेल्स चाहिए तो सेल्स का फॉर्मूला लिखूं क्या मैं यहाँ? सेल्स क्या होता है, sales is equal to VC plus में एफसी प्लस में प्रॉफिट, ठीक है। और मुझे बताओ, मुझे बताओ फटाफट से जवाब दो, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि बच्चे तुरंत जवाब दे देंगे। इन दोनों को जोड़ दें तो क्या बोलते हैं, इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो क्या बोलते हैं, कमेंट में एकदम फटाफट जवाब दो। अगर एफसी और प्रॉफिट को जोड़ दें तो क्या बनेगा, एफसी और प्रॉफिट को जोड़ दें तो कितना बनेगा। सौ बता भी दिया बच्चों ने, चलो बहुत बच्चों ने बता भी दिया। पहले तो ये बता दो एफसी और प्रॉफिट को जोड़ दे तो क्या बनने वाला है। एफसी कंट्रीब्यूशन, सभी का जवाब आ गया कंट्री। तो अगर ये कंट्रीब्यूशन है तो मैं कह सकता हूं वेरिएबल कॉस्ट और कंट्रीब्यूशन को जोड़ दें तो सेल बनेगा। जी हाँ सर, सेल बन जाएगा। तो हमारे सवाल में सेल कितना होगा, वेरिएबल कॉस्ट और ये है कंट्रीब्यूशन, दोनों को जोड़ दो सर सेल आ जाएगा। चलो जोड़ दिया, सौ आ गया, सौ गुणा में हंड्रेड आ गया, तो कितने परसेंट आ गया, दैट इज फोर्टी परसेंट इसका आंसर आ गया। इसका आंसर आ गया फोर्टी परसेंट केस नंबर वन का। केस नंबर वन का कंट्रीब्यूशन सभी ने बोल दिया। केस नंबर वन का आंसर आ गया फोर्टी पॉइंट फोर आया, इंटू से हंड्रेड करेंगे तो आपका पूरा आ जाएगा अर्नव, ठीक है। Point number two, sir sales दे दिया और वेरिएबल कॉस्ट दे दिया, ओहो, तो हमारा पीवीआर निकालना है। पीवीआर का फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सेल्स इनटू हंड्रेड। लेकिन कंट्रीब्यूशन भी का फॉर्मूला बताया, अगर आप क्या कर देते हो सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो आपको सेल्स भी पता है और वेरिएबल कॉस्ट भी है, तो कंट्रीब्यूशन आ गया हमारा 20 में से माइनस गए 15, तो बचा कंट्रीब्यूशन 5, तो दैट इज पीवीआर जो निकलेगा हमारा ये आ जाएगा 5 डिवाइडेड बाय सेल्स कितना है 20 इंटू में 100, तो कितने आ गए सर, दैट इज 25% आ जाएगा। बीस पाँच पाँच पच्चीस, हाँ कितने परसेंट आ गए 25%। तनिष्क ने जवाब दे दिया सर इसका आंसर आया है 25%। ओके एक और सवाल, चलो अब इससे मुश्किल सवाल होगा शायद। कहता है रेशो वेरिएबल कॉस्ट सेल्स, यानी वेरिएबल कॉस्ट का रेशो दे दिया, अब बोलता है निकाल के दिखाओ। वेरिएबल कॉस्ट का क्या दे दिया, रेशो दे दिया, और क्या बोलते हैं आप निकाल के दिखाओ। क्या निकाल के दिखाएँ भाई, पॉइंट नंबर थ्री निकाल के दिखाओ। पॉइंट नंबर थ्री, तो मुझे पता था कि वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज इज इक्वल टू क्या होता है, हंड्रेड माइनस में पीवीआर का परसेंटेज बताया था, तो आपको वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज दे दिया, तो दैट इज पीवीआर, कोई फॉर्मूला नहीं, हंड्रेड माइनस में क्या करेंगे हम एटी फोर, तो दैट इज ये कितना आ गया परसेंट, कितना आ गया परसेंट, सोलह परसेंट आ गया, ये सोलह परसेंट आ गया, सोलह चार बीस, बीस सोलह आ गया, छब्बीस आ गया, इसमें छह जोड़ेंगे नब्बे, सोलह, सोलह, सिक्सटीन परसेंट आ गया। ये लो जी इसका जवाब सिक्सटीन परसेंट आ गया। अमित ने सिक्सटीन बता दिया था, अर्नब ने भी सिक्सटीन बता दिया, चलो अच्छी बात है, समझ में आ रहा है। ऐसे छोटे-छोटे सवाल हैं इसके अंदर, और ये सवाल अगर आप ध्यान से देखते जाओ देखते जाओ तो पता ही नहीं चलेगा कब खत्म हो गया। इंटरेस्टिंग है, वो वाले नहीं है अकाउंट्स की तरह इतने लंबे लंबे काम करने, वो वाले काम नहीं है यहाँ पे। चलो तीसरे का चौथा, प्रॉफिट दे दिया, सेल्स दे दिया, फिक्स कॉस्ट दे दिया, अब दिमाग लगाना है, अब दिमाग लगाना है। ये मैं आपको अभी क्लास वर्क दे रहा हूं, अभी आपसे पूछते हैं ये कैसे निकलेगा। मैं थोड़ा साइज को रिड्यूस करूंगा सो दैट मैं एक ही जगह पे सारे क्वेश्चंस को कर पाऊं। इधर कर देते हैं इसको, दिख रहा होगा क्वेश्चन, हाँ जी हाँ। पॉइंट नंबर फोर, बताइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। आप सभी के पास मैंने बोला था पिछली क्लास में रजिस्टर पेन तो होना ही चाहिए। जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर कैसे निकालोगे, जल्दी सीधा परसेंटेज बताओ फिर मैं निकाल के बताता हूँ। परसेंटेज बताओ फिर मैं निकाल के बताता हूँ। प्रॉफिट दे दिया और सेल्स दे दिया, प्रॉफिट दे दिया और सेल्स दे दिया, दिमाग लगाओ प्रॉफिट और फिक्स कॉस्ट क्या होता है, दिमाग लगाओ।
तनिष्क ने बोला सर तेरह हजार डिवाइड पच्चीस हजार करो इंटू हंड्रेड करो, बावन परसेंट आ जाएगा। चलिए देखते हैं, हमारा एक जवाब आ गया। फिर आदित्य ने भी फिफ्टी टू, अर्नब ने भी फिफ्टी टू, और भाई बहुत बच्चे हैं यहाँ पे लाइव, जितने बच्चे भी लाइव है, कुछ बच्चे तो आए थे कि देखते हैं लाइव क्लास कैसी होती है और फिर चले गए, तो फिर दिक्कत होगी आपको बाद में। मैं सभी बच्चों को बोलूँगा भैया स्टार्टिंग से बने रहो, एक घंटे ही तो मांग रहा हूँ, एक घंटे के अंदर मैं ज़्यादा लंबी भी क्लास नहीं लूँगा मैनेजमेंट का, क्योंकि सिलेबस बड़ा छोटा सा है। इनकम टैक्स दो दो ढाई ढाई घंटे की लूँगा मैं। फिफ्टी टू परसेंट ज्योति ने भी बता दिया। चलिए फिफ्टी टू परसेंट कैसे निकाला, कुछ बच्चे सोच सकते हैं, तो मैंने बताया भैया कंट्रीब्यूशन का एक और फॉर्मूला बन सकता है हमारा, that is fix cost plus में प्रॉफिट, मैंने बताया था ये बनता है हमारा कंट्रीब्यूशन, और हमें सेल्स पहले से ही गिवन है, तो फिक्स कॉस्ट और प्लस, अगर हम ये देखें फिक्स कॉस्ट और प्लस में एफसी, तो कितना है फिक्स कॉस्ट हमारा, फिक्स कॉस्ट है हमारा आठ हज़ार और प्लस एफसी कितना है पाँच हज़ार, तो दैट इज आ जाएगा हमारा ये तेरह हज़ार, और सेल्स पहले ही दे रखा है दैट इज पच्चीस हज़ार, सेल्स पहले ही दे रखा है दैट इज पच्चीस हज़ार, तो अगर सेल्स दे रखा है तो कंट्रीब्यूशन भी पता चल गया, सेल्स भी पता चल गया, तो पीवीआर तो ऐसे निकल जाना है, तेरह हज़ार डिवाइडेड बाई पच्चीस हज़ार इंटू में सौ, तो सौ है कितने परसेंट आ गया, बावन परसेंट, फिफ्टी टू परसेंट, ये आ गया हमारा फिफ्टी टू। जिस जिसका फिफ्टी टू था बिल्कुल सही था। एक बार हम तेरह हजार डिवाइडेड बाई पच्चीस हजार, बिल्कुल सही जवाब। चलो अब देखते हैं चौथा, इसके लिए फॉर्मूला लिखवाया, क्या फॉर्मूला लिखवाया, फॉर्मूला क्या लिखवाया सर आपने, देखो PVR change in profit, profit में कितना बदलाव divided by change in sales, sales में कितना बदलाव। तो चेंज वाला यहाँ पे, चेंज का मतलब अगर हमें दो साल का डेटा हो तो वो, तो हमें क्या दे रखा ईयर वन का, ईयर टू का। तो अगर मैं बताऊं सेल्स में कितना बदलाव हुआ, तो पहले कितना था पचास, अब कितना है साठ, तो सेल्स में बदलाव की बात कर रहे हो सर, तो दस हजार रुपए का बदलाव आया है चेंज इन सेल्स। लेकिन सर चेंज इन प्रॉफिट कैसे निकालोगे, तो पहले मुझे दोनों साल का प्रॉफिट निकालना है। तो यहीं पे अगर आप देखो तो प्रॉफिट कौन बच्चा बताएगा, पहले साल का प्रॉफिट, पहले साल का प्रॉफिट, ये भी फॉर्मूला लिखवाया है, पहले साल का प्रॉफिट क्या आएगा बताओ मुझे जल्दी जल्दी, पहले साल का प्रॉफिट, पहले साल का प्रॉफिट मैं इतने फॉर्मूला लिख लेता हूं, इतने मैं फॉर्मूला लिख लेता हूं, क्या होता है सर पीवीआर, यहां पे ये वाला फॉर्मूला लगेगा, चेंज इन से profit divided by Change in sales into में हंड्रेड, ये फॉर्मूला लगना है यहाँ पे। तो तनिष्क ने बताया, हिमांशु ने बताया, अमित ने बताया, अर्नब ने भी बता दिया कि सर पहले वाले में होगा पचास में से चालीस माइनस करो दस हजार, यानी पहले वाले में आप सभी कह रहे हो सर यहाँ पे बनेगा प्रॉफिट हमारा कितना दस हजार, ये क्या है सर, ये प्रॉफिट है। तो दूसरे वाले में मैं बोल दूं पंद्रह हजार, ठीक है, दूसरे वाले में पंद्रह हजार। तो अगर प्रॉफिट है तो प्रॉफिट में बदलाव कितना है सर, प्रॉफिट में बदलाव दैट इज पांच हजार। तो मैं अगर यहाँ पे प्रॉफिट में बदलाव देखूं तो दस में से पंद्रह माइनस करूंगा तो दैट इज चेंज आ गया पांच हजार। और सेल्स में चेंज कितना आया सर, सेल्स में चेंज दस हजार आया और इनटू में हम करेंगे हंड्रेड, तो ये आ गया हमारा कितने परसेंट, फिफ्टी परसेंट, ये आ गया फिफ्टी परसेंट। सेकंड का प्रॉफिट बिल्कुल सही है अमित। पहले देख लीजिए ये सारे के सारे पॉइंट आपके बुक के ही हैं, वैसे मैं तो पूरे के पूरे क्वेश्चंस जितने मैक्सिमम होगा मैं कराऊंगा सारे के सारे। क्या इसमें से किसी पॉइंट्स में पीवीआर निकालने में आपको दिक्कत, क्या आप में से किसी स्टूडेंट को इसमें से पीवीआर profit volume ratio निकालने में दिक्कत है क्या? पीवीआर निकालने में किसी स्टूडेंट को doubt, profit volume ratio no. मान, मनन का कहना है सर समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। जो बच्चे नो कह रहे हैं मतलब समझ में आ गया है।